हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक माई यूटूब चैनल डी एन डी आई में दोस्तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम आपको अनुवांसिक कूट के बारें बताएंगे कि जेनेटिक कोड क्या होता है ठीक है फ्रेंट्स आप जैसे जानते होंगे कि इस ताइम हम जो जेनेटि कोड है त्रिपलेट कोड है जिसके बारे में हमने पढ़ रहा है लेकिन आपको पता होना चाहिए कि हम जब से हमने जेनेटिक कोड के बारे में जाना है तब से हमने सबसे पहले त्रिपलेट कोड के बारे में नहीं पढ़ा इसके पहले भी हमने काई जेनेटिक कोड को दे क तो इसकी खोच की थी जॉर्ज गैमो जॉर्ज गैमो नॉम के साइंटिस्ट थे उन्होंने इसकी डिस्कवरी की खोच की थे त्रिपलेट कोड की ठीक है और सिंगलेट कोड और डबलेट कोड भी हमने पढ़ा है लेकिन वो यूसफुल नहीं थे उसके बेस्ट पर हमारी जो कैसे डाउट थ है क्लेर नहीं हो रहे थे में आपको थोड़ी दर में बदाऊंगा और इस खुष जहर्ज गेम होनी कि लेकिन इस पुष्टी लेकिन इसके और क्लियर इसके गयन होनी है! या जोर्ज गेमों को जो एक्सपेरिमेंट एक्टम acceptable है ये किस ने बताया था निरनबर्ग निरनबर्ग और इनके एक साथ ही थे जिसे हम बोलते हैं डॉक्टर हर्गोविंद खुराना हर्गोविंद खुराना इन्होंने बताया था इन दोनोंने मिलकर इस चीश की पुष्टी की थी कि जो जो एक्सपेरिमेंट है एमेनो एसिड जाननेगा त्रिप्लेट कोड का वह एक्दम से acceptable है और इनी के बाद इसके त्रिप्लेट कोड को accept कर लिया गया था और तब से लेकर आज तक हम त्रिप्ले इसन की बात करूत मैं आप यह हम यह बोल सकते हैं यह त्रिप्लेट कोड होता है वह तीन नाइट्रोजन छारकों से मिलकर बना होता है तीन नाइट्रोजन बेस से मिलकर बनने वाले अमीनो एसिड को ही हम त्रिप्लेट कोड कहते हैं क्या बोलते हैं त्रिप्लेट कोड कहत अठीक है फ्रेंड्स? यह तीन नाइट्रोजनी छारक से मिलकर बनने वाले अमीनो एसट को यह हम क्या बहलते है? त्रिपलेट कूड है, इतना आपको ख्लियर हो गया होगा, देखिए तीन नाइट्रोजनी छारक, नाइट्रोजनी छारक काँ कौन से होते है? आपका एड़नीन होता है गवानीन होता है साइटोसीन और यूरेसिल अब अगे इस नाहिटोज़नी बेस में अगर यूरेसिल प्रेजन है तो आपको पता हो जाना चाहिए यह जो नाहिटोज़ meth Members किसका है और याने का है अगर एड़नीन का होता यहां पर यहां पर क्या होता है थाइमीन होता और थाइमीन के प्रजेंस पर आप समझ जाएंगे कि यह जो नाइट्रोजनी बेस है क्या है किसका है डियने का है लेकिन यहां पर थाइमीन नहीं है यूरेसील है तो आपको पता हो जाका चाहिए कि यह जो अन्वांसिक कुट ह वो RNA का है यानि जो कोडोन बनेंगे, कोडोन क्या होते हैं, कोडोन, कोडोन जो तीन नाइट्रोजन बेस जो मिलकर बने होते हैं, यानि कोडोन ही तीन नाइट्रोजन बेस से मिलकर बना होता है, तीन नाइट्रोजन बेस, यही कोडोन अमीनो एसिट को बनाता है, किसको बनात है यानि कोडोन से मिलकर बनने वाले अमीनो एसिट को हम त्रिपलेट कोड कहते हैं यानि कोडोन ही है जो अमीनो एसिट को बनाते हैं ठीक है अगली लाइन आपको यह मालूम होना चाहिए फ्रेंड कि जनेटिक कोड जो हम पढ़ रहे हैं इसके आओ सकता ही हमें क्यों पढ़ी यह जो जनेटिक कोड है यह हम पढ़ ही क्यों रहे हैं इसके बारे में मालूम होना चाहिए तो आया हम पहले इसके जाने कि हम जनेटिक कोड क्यों पढ़ ठीक है अब जानते हैं कि जो डियेने होता है यह अपनी ही फोटो कापी बनाता है अगर डियेने है डियेने का रेप्लिकेशन होगा तो जाहिर सी बात है डियेने बनेगा और डियेने एक पास कौन गौन से नाइट्रोजनी बेस होते हैं एडनीन गौनीन साइटोसीन और जो होता है त्रांस्क्रिबस्क्रिप्सिन होता है यो बस नाइटरोगिन भी सतल Leist Cancer 體रिन के कंडिशन में लेकिन यानि ये दोनों एक तरस ये दोनों समान है naitrogen base से nitrogen base बन रहा है इहां भी nitrogen base के बाल इस्से आ भी किस बेट चरथेन ईसे हम अप्सन में DNA से MRN, ट्रांस्लेशन में MRN से प्रोटीन, MRN एक पास का अनुसा नाइट्रोजनिवेस है, एडनीन, गौानीन, साइटोशीन और यूरसील, लेकिन यहाँ पास प्रोटीन में क्यावल अमीनो एसीड है, क्यों आप जानते हैं, अमीनो एसीड को हम बिल्दिंग ब यहां भी नाइट्रोजिनी बेस से नाइट्रोजिनी बेस बना, लेकिन यहां भी नाइट्रोजिनी बेस से नाइट्रोजिनी बेस नहीं बना, यहां नाइट्रोजिनी बेस मिलकर कुछ बनाए, कुछ अलग से बनाए, यह तो प्रोसेस तो सेम है, यह अलग है, यही जानने के पहल आगे बड़ी जिस्से हमने क्या क्या देखा यह नाइटरोजटों फेस्ट का निर्माड करते हैं तिन नाइट्रोजनी बेस मिलकर अमीनो एसेट का निर्माड करते हैं, यही चीज जानना चाहते थे, कि नाइट्रोजनी बेस में ऐसा क्या हुआ कि अमीनो एसेट बना, और धीरे धीरे हमने जब सिंगलेट कोड डबलेट कोड पढ़ा, तब हमें पता चला कि त्रिपलेट को कोड़ोन बोलते हैं और यही कोड़ोन ऐमीनो एसेट को बनाते थे, ठीक है फ्रेंट्स, थोड़ा और हम डिटेल कर लें इस चीजों को, देखिए हम थोड़ा कुछ ऐसे कोड़ोन के बार हम जान जान जा, जो ऐमीनो एसेट बनाते हैं, जैसे आपको पता होगा, कि AUG, AUG, एडनीन, यूरेसिल, गौनीन, यहीं तीन नाइट्रोजीन बेस हैं, एक साथ हैं, यह क्या, इसी तीन नाइट्रोजीन बेस एक साथ होगा, तो उसे को हम कोड़ोन बोल देंगे, ठीक है, कोई डाउट नी इसमें, यह जो AUG है, यह AUG जो कोड़ोन है, यह किसका निर्माड करता है, यह किसको निर्माड करता है, यह कोड़ोन का मतलब, AUG कोड़ोन करता है, किसको अमीनो एसिट को, मिथायोनिन अमीनो एसिट को, यह जो एक कोड़ोन है, यह जो तीन नाइट्रोजीन बेस से मिल कर बना, यह कोड़ोन, किसको पैदा करता है, यह पैदा करता है, यह को वेलेंटीन को भॉछ सारी अमेन बहुंक पैदा करते हैं जैसे हम बोलते हैं और जैसे वोग They tel अध्यूसी जी udaं ट्यूसी ऑज्यित यू यू यो यो यह तीनों नाइ्टरोजेन में यह गया एक ले अक् yıl यह यह तीनों कोड़ाउन इसको पैदा करते हैं यानि इसको कोड़ित करते हैं वेलेनिन बनाते हैं पैदा करने को मतलब बनाते हैं ठीक है और जैसे जी ए जी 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 ए जी ये ये किसको पैदा करता है ये पैदा करता है ट्रिप्टोफेन त्रिप्टूफेन यह ट्रिप्टूफेन को पैدا करता है त्रिप्टूफेन यह जो पहता है यह आपके ग्लूटामिक एसीड glutamic acid यानि glutamic amino acid को पैदा करता है coded करता है ठीक है ये कोड़ोन जी एजी और अगर UGG यानि ये भी एक कोड़ोन है ये tryptophan को tryptophan को coded करता है फिर समय पर देख लें AUG मेथायनिन को बनाएगा GUG, GUA, GUC GUU, ये वैलेनिन amino acid को बनाएगे GAG glutamic को और GUGG, ये किसको बनाएगा tryptophan amino acid को बनाएगा और जैसे और बहुत सारे हमारे पास है ये साब बोल दें CCU CCC CCA CCG ये आपके proline किसको फ्रेंट्स, proline amino acid को बनाते है यानि ये तीनो amino acid मिलकर ये कोड़ोन, ये कोड़ोन ये हो गया दूसरा कोड़ोन, तीसरा कोड़ोन, चौथा कोड़ोन ये चारो कोड़ोन proline को बनाते हैं चारो कोड़ोन को मतलब चारो एक साथ मिलकर proline को नहीं बनाते हैं एक-एक, इस कोडॉन में इतनी छमता है कि ये इसको बना लेगा, ये भी कोडॉन प्रोलिन को बना लेगा, ये भी कोडॉन इस प्रोलिन को बना लेगा, ये भी कोडॉन इस प्रोलिन को अकेले बना लेगा, ठीक है? अब फ्रेंड्स आपको ये मालूम होना चाहिए कि जो कोडोन होते हैं वह होते कहा हैं कहां पाई जाते हैं कोडोन अगर आपसे कोभी पूछे कि कोडोन जो होते हैं यह पाई कहां जाते हैं तो आपको तुरंत बोलना है यह mRNA की प्लेट में पाई जाते हैं, mRNA के sequence में पाई जाते हैं, sequence मिस, देखें, आपको पता होगा कि mRNA होता है, single है, standard होता है, ठीक है, और एक सीरा जो होता है, इसके बाद दो सीरी होते हैं, एक polarity five dash होती है, एक three dash होती है, इतना मालूम होगा, और इसी बीच में, जो codon होते हैं, A, G, A, C, U, C, G, A, G, C, U, कैसे भी आप रख से, कोई दिक्कत नहीं, तो यहीं तो codon है, यहीं तीन मिलकर, एक amino acid बनाते हैं, यह तीन मिलकर amino acid बनाएंगे, यह तीन nitrogen base मिलकर amino acid बनाएंगे, और यह तब बनाएंगे, जब इनके ऊपर ribosome, कौन सा ribosome आ जाए, राइबोसome आ जाएगा, और यहीं राइबोसome, इनको आशे राइबोसome धीरे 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 निकलता जाएगा, इनके ऊपर से निकलता जाएगा, और धीरे धीरे amino acid को बनाता जाएगा, यह amino acid को उपर से निकलता जाएगा, निकलता जाएगा, जिस nitrogen base की ऊपर स में इसे धीरे-धीरे राईबौसोम नाइट्रोजन वेस जो कोडोन है ये किसमने अनुकलेस के अंदर छुछासा जेनेटिक और हों लाता है कि छेवलेट्क किया होता है, टेप्लेट कोड क्या होता है, ठीक है , इस आपको पता हो गल्या में सिंग्लेट कोड हमने बोला तो हम singlet code के बारे में जानते हैं कि singlet code क्या होता है simple था और tough नहीं है friends singlet code आपको पता होगा कि जब nitrogen base जब nitrogen base थे एक codon बने कहने का मतलब है जब प्रतेक code एक nitrogen nitrogen fixes से मिलकर बना होता है है बना होता है कि यानि प्रतेक जो code का मतलब Ang, c embroidering codon एक listings code में जो गुदोन होते थे वह एक nitrogen base थे मिलकर बने होते थे यानि हमारा बास कितने nitrogen भाते हैं आ, u, c , g यानि प्रतेकכ कोडॉन जो हैं वो कितने नाइट्रोजनी बेस से सिर्फ एक नाइट्रोजनी बेस से मिलकर बने होते थे इसले हम क्या बोलती है एकल कोड हिंदी में इसे बोलते हैं एकल कोड यानि प्रते कोड़न एक नाइट्रोजनी बेस से मिलकर बना होता है जिसले हम क्या बोलती है एकल कोड एक यह नाइट्रोजनी बेस यह अलग से एक ही कोड़ोन है यह भी एक कोड़ोन है यह सिंगलेट कोड के कोडिंग हम बोल रहे हैं यह सभी एक एक कोड़ोन से मिलकर बने होते थे यह एक नाइट्रोजनी बेस एक कोड़ोन को बनाते था अगले नाइट्रोजनी बेस अगले कोड चार ही कोडोन है और हमारे पास अमीनो Plaid कितने है에्रेंड हमारे बींग सी लुट हेंदर टूटल स्लिबिन इस एन कितने और aos उत whenever पास 4 और कितने कोडोन ही इकτα्रूण इक कडॉन आते हैं, ठीक है तो कितने एमीनोजिर को बनाएंगे, और हमारेपास, कितने एमीनोजिर को बनाएंगे 20 में 4 अमिनोजिल बना रहे हैं, ऑर कितने एमीनोजिल बच रहे हैं, सिस्टीन कितने बच रहे हैं सिस्टीन बच रहे हैं किवल four amino acid बन रहे हैं यह four codon है इस फोर amino acid बना रहे हैं सिस्टीन बच रहे थे इसलिए इस नियम को क्या कर दिया गया अनेक्सेप्ट फिल कर जाए बोलागे एक single code acceptable नहीं है फिर आया धीरे से doublet code आया इसके बारे हम जान इसे codon कि स्थों मिक तो डो नायट्रोजीनी बेस से मिलकर बना होता है नायट्रोजीनी बेस से मिलकर बना होता है यह हमें पता चला कि जो hisctecos दो होगे यह इसमें क्या हुआ हई यह हूम यह यू जीसी भास इसको को डाइग्राम भी इचार लेते हैं ऐसे ए ए ए यू ए जी ए सी तो इस तरह कितने ब्रैकेट बन जाते सोला कितने बनते सोला यहां क्या बोला प्रतेक कोड़ॉन प्रतेक कोड़ॉन दो नाइट्रोजनी बेस से मिलकर बना होता है कितने नाइट्रोजनी बेस से दो अब इसे दो को हम क्या बोल दिये कोड़ॉन यानि प्रते कोड़ान दो नाइट्रोजिन बेस जो मिलकर बनाओगा उससे हम क्या बोल देंगे कोड़ान ये भी कोड़ान है ये भी कोड़ान ये भी कोड़ान कितने कोड़ान है अगर सिस्टीन कोड़ान है तो सिस्टीन अमीनो एसीड ना बनेंगे और हुमन बिंग के पास कितने अमीनो एसीड है बन रहे हैं कोड़ान से कितने अमीनो एसीड बच रहे हैं अभी भी चार तरह की अमीनो एसीड बच रहे हैं अब इनको कौन बनाएगा ये भी तो हमारे अ बनते हैं बस इसलिए इसको भी अनेक्षेप्ट कर दिया गया ठीक है उपर वाला भी अनेक्षेप्ट हो गया नीचे वाला भी अनेक्षेप्ट हो गया इसके बाद आया त्रिपलेट कोड क्या है फ्रेंड्स त्रिपलेट कोड यह त्रिपलेट कोड हमें क्या बताता था यह रिपलेट कोड यह हमें बताया है कि जो कोडोन होते हैं जो कोडोन होते हैं तीन नाइट्रोजन बेस से मिलकर बने होते हैं यानि प्रतेक कोडोन तीन नाइट्रोजन बेस से मिलकर बना होता है कितने तीन नाइट्रोजन बेस से मिलकर बना होता है लेकिन आप इतुना जान जान जान